इसे पहले हम लोगों ने चैप्टर नंबर तू तक के त्रेडि को देखके कंप्रीट कर लिया है आज हूं देखने वाले हैं चैप्टर नंबर त्री जो कि होगा नर्ट सेंड बोल्ट पर यह स्टार्ट करते हैं सब्सक्राइब का मतलब होता है अब कावले का मतलब होता है नहीं होना है तो आई स्टार्ट करते हैं है पहला टॉपिक हमारा है सब्सक्राइब कि लंबाई कितनी होते हैं इसको दिखाते हैं एसी से टेक है उसकी डायमेंशन होते है टूडी ठीक है मलब कि एक कॉर्णर से दूसरी कॉर्णर तक जो डिस्टेंस होगी वह किसने को बराबर हुई जैसा कि हम इस फिगर की बात करें यहां पर बनावा थ्र सब्क्राइब लेसे बने के लिए सब्सक्राइब बनाए गया गया है जिकली फिर्ण से बृणंर जो की पिरूस्टेंस होते हैं टैक है of the cross corner हो कितनी होती है ठूड़ी होती है और घ्र फ्लेट का मतलब सफिस होती है वहां से दूसर सर्फिस वह जिस्टेंस होते हैं लोगी वन पॉइंट वन पॉइंट फाइफ दी plus 3 mm यह आद रखना है ठीक है और जो एक सर्फेस है जो एक फ्लेट है उसका तो शौड़ाई होगे कितनी होगी वह dk बराबर ठीक है जोसका फ्लेट होगा यहां से यहां तक फ्लेट होगा वह भी डी होगा यह भी डी होगा इस तरह के सारे एक्सागन्त के बराबर होते हैं अब देखिए अगर बाया बात करें इंटरनल डायमेटर की तो कितना होता है जीरो पॉइंट एडिफाई किसके करते हैं सब्सक्राइब को दिखाने के लिए अगर बाहरी बड़े बाहरी मतलब की अंदर में दो होते हैं ठीक है अब दैमेटर है फाइडी है ठीक है तो यह शीजिए हम सब्सक्राइब हो और यह जो आरक बना रहता है यह जोरी होता है ऑन फइंट फाइफ डी तेक है यहां पर दिखायाया चैंफाट होता है यह वोता है यह रखना आक है है उस दिखाते है यह चांगर-चांग रखना है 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 का कर लीजिए आगे बढ़ते हैं टाइम बहुत ज़्यादा लगने वाला इसमें तो फास्ट लेंगे सेकंड है इसक्वाइर नट ठीक है तो स्कॉयर नट में देखे सेम फ्लेट फ्लेट डिस्टेंस है वह सेम है यहां पर कितनी है यहां पर दिखने को मिलेगा आपको वह अंडर डवलू अंडर टू डवलू है ठीक है कितना है देखे नहीं कि यह तो डवलू और डवलू क्या होता है कि यहां पर बीदिखेंगे का डवलू के बारे में आप है हाँ रहे हैं रहाए डवलू जिसकी वैलू कितनी होता है डवलू इकल टू वन पॉइंट फाइव डी प्लस थी है यहां था ठीक है नहीं कि कॉर्ण सब्सक्राइब कर देंगे जितना भी डायमेटर होगा इसके चोड़ाई को निकाल लिया जाएगा और यहां पर भी यहां पर भी जो हमारा फोगा जो जो ठीकिर però टीश तो होगा ठीकर और इस जो होगा और आर इस यकवालिटाइब फैंड फिवारी जीरो पॉइंट सब्सक्राइब तक हो सकता है ठीक है और अंदर का डायमेटर कितना है यहां पर यह तो बाकी साइज से में आप होगा हमारा कॉर्णार टू डॉड़ जाएगा डावलो आप पे 1.5 दी प्लस 3 है मैं आप टूडी हो जाएगा और जो नट क्यों चाहिए है लोग सकते हैं जीरो पॉइंट एट डी लेकर चल सकते हैं तेहां से कुछ तीज़ें होगे आगे बठते हैं आप देखें टाइप साब नट के बारे बहुत साइट टाइप के नट यूज़ की जाते हैं अलग लगा आप सकता हूं कि जगहों पे तो पहला हमारे पास जो है वह फ्लेंज नट का मतलब क्या है यहां थोड़ा सा बाहर के तब निकला हुआ यह कितना होगा यह फ्लेंज की जो चौडाई है वह 0.25 डी होगी और पुल जो इसकी लंबाई होगी जा अप तूब पॉइंट टू डी होती है थिकत इसमें जीरो पॉइंट टूडी को बढ नट में कि इतनी होती है तो हम बताएंगे जिरो पांट फाइब व्याती है जिरो पांट टू दी बढ़ीजाती है तो है यहां से जो हाइट होगी वह देखा है बट यहां पर जो है और यह कि रमबाई कितनी होती है वह इसकी चोड़ाई कितनी जाती है तो चोड़ाई होती है तो फ़ाई द्यान में रखते चल सकते हैं इसी प्रकास है जो वपर की तरफ से यहां पर सेम डिस्टेंस यह रहेगा हाफ दी होगा यहां तक कर डिस्टेंस जो होगा है यहाद रखके चलना है ठीक इसे परकार से कुछ होनड भी है जैसे कि पर डायमेंट की तरह से नल बना होता है और डायमेटर होता है वह होता है बाहर आउन होता है कि इस विद्धारबी यह अदर का डायमेटर यहां पर दिखाएगया है बाहर का दिखाया गया और इसकी जो रिंग में अंदर लगी हुए उसका डायमेटर यह और जो क्लियरंस है पॉइंट वाइंट वाइंटी है इस सब्सक्राइब होती है लेकिन आप देखके जाएगा तो कर लें उसी प्रकास से है इसमा देखे होंगे यह दो पंक्खे गुमा करें कैसे हैं लगा होता है तो है टिस्से प्रकास इसकी अंदर का डी होता है बाहर का टूडी होता है ठीक है इसको भी आप त्यार कर लेजेगा लेकिन एक जांट के पॉइंट अभी तक पढ़ा गया है वह सब्सक्राइब को देखके ध्यान भी रखेगा ठीक है अब बोल्ट की बात कर लते हैं बोल्ट है तो यहां इसका है पूरा-पूरा हमानेट के जैसा ही होता है यहां फ्लेट टू फ्लेट दिस्टेंस जो है प्लेट टू फ्लेट द जीरो पॉइंट एट दिया गया है हम आपको बता दें जीरो पॉइंट एट दी से लेकर के यह दी तक हो सकता है यह सब्सक्राइब और यहां तो आलो जानते हैं आर यहां पर लिखा गया है आर इसकॉल टू वन पॉइंट सिक्स डी और आज इसकॉल टू वन पॉइंट फाइव भी हो सकता है जो आप सब्सक्राइब आप ब्सक्राइब आप सब्सक्राइब राजब में ओसक्राइब शुर्या कटने के जो लंबाई है वह 1.2 डी तू 1.5 दी रखा है इससे और भी जादा हो सकता है ठीक है और यह मतलब कि हैट के बासे से तक की लंबाई यहां से यहां तक की लंबाई यह लिजकल टू अब टू फोर डी यहां इससे ज़्यादा रखा तो यह चीज़ें आपको इसमें याद रखनी है इससे बनते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं तो आगे स्कॉर की बात करेंगे तो सकार डिस्टेंस इतना ही है इसकी हाइट रखा गया जिरो पॉइंट एट डी ठीक है लंबाइब के बास जो लंबाई है वो फोडी हो गया यक्स यक्स भी से उस तरह है वन पॉइंट टूटी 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 टूट फाइव टी तक हो सकता है यह ठीक है आर यहां पर बताया गया जो आर है वह क्या होगा टूडी के बराबर होगा सेम वह से इसको आहम लोगों को ध्यान में रखके चलना इससे अब्देक्टिव को सन पूछा जाएगा आगे पूटते हैं आगे बारे में नुट बोल्ष्च के बीच में वासर यूजिए आता है इसके बारे मी देख लिए यह प्लेन वासर बासर है यह इसको जो होगा बाहर का डायमेटर है वह क्या है एक्टरनल डायमीटर वह 2D प्लस 3 दी है और इसके मसा कितनी होगी यह न हमारा होता है कि यहार रखे चलना है कि इंटरनल डायमीटर दी प्लस 0.5 एक्स्टरनल डायमेटर हमारा होता है 1-1.12 नी होता है ने सब चीज़ें होती है तो यह तो यह टीज़ देज दीज़ी पर हो जाता है तो यह रही यह बात यान थखनी है ऑई इंटरनल आधे में यादक नहीं थेखेंगे हैं वह क्या है वासर की मोटा है जीरो पॉइंट वॉल्ट का ब्यास मतलब की जीरो पॉइंट वन टू डी होता है वासर का डा एक्टरनल डायमेटर तो टू इंटू प्लस जीरो पॉइंट वासर के वोल्ट के लिए बने च्रीट का ब्यास डी प्लस होले इंटरनल डायमेटर डी प्लस 0.5 बाहरी वासर को जो चैंफर होगा वह कितना होगा 30 जगरी पर होगा अब देखिए इसका फ्रंट व्यू टॉप व्यू और साइड गया है किससे ट्राइंग में रोकर ट्राइंग में उसको देखेंगे तो यहां से यहां तक कर दिस्टेंस होगा बनाने के लिए देखेंगे तो दी भाई ए WA 2 होगा और यह किआ होगा ठीक है और यहां कि तक ट्सेंस 15 टैडिय होगा यह देखा झिदम TOP धित होगा वही कितना हो गए ºए होगा इसके बराबर और होगा इसके अटा अप्र एक वासर के साथ ठीक है तो यह तो इसे इंक्लूट कर लिया है तक कि आपको देखने को मिलें कि यहां पर है सब्सक्राइब को यह इसे प्रकार से यहां पर देखेंगे तो यहां पर लॉक्ण का यूज करके तो में चीज़ें हमने कम्प्लीट कर दी है यह सब आप सेम चीज़ें देख सकते हैं यहां पर भी है तो करने के का मतलब कि जब कोई मसीनरी पार्ड को जमीन से बांध करना होता है तो उसके लिए जो बोल्ट यूची आता है उसको बोलते हैं लोग फांडेशन बोल्ट के प्रकार के होते हैं उनका यूज करने का परपश भी अलग अलग होता है यहां पर दिखाया गया है उसको जमीन में एसेंबल करके दिखाया गया है देखेंगे यहां पर यह सब कंक्रीट का है कि सिर्मेंट आप आगे फिक्स कर दिखाए गया आगे न को Slip Rolem में इसका नाम किया है इसका नाम है फिदेखर करके चार आध़ा कि कौन सा वोल्ट है तो आपको इनको किया जाएगा तो डी का है वह तो डी कितनी होगी तो डी होगी ठीक है डी क्या है डायमीटर है जिसका वोल्ट का टाक है अगराई कितनी होगी उसकी एक डी के बराबर सब्सक्राइब यहां पर देखिए यहां पर क्या है लेविश बोल्ट है ठेक्थ लेवी समय में में द्याग गया कि इसकी चोड़ाई जो कितनी है इसको बोलते हैं ठीक है यहां पर इसकी चोड़ाई दिया है और इसका डाइमेटर डी है और यह जमीन के सहाथ कितना उचाई पर होगा यह यहां पर दिया गया टू-पैंट-फाइब दी है यहां आप से यह पूछा क्या जाएगा क्या है यह आपको बताना होगा तो इसके इसे अब सतना समझे कि उसको फिगर देकर सम पहंचाने के कोशिश करिए ठीक है इसके रेक बोल्ड कौन सा है तो यह है ठीक है लेविश कौन साथ लेविश यह है ठीक है इसके याद कर सकते हैं याद करें यह राए होती है ठीक है इसकी चोड़ाइब देखर कर लिए इसकी चौर्ण होती है जैसे कि आप देख रहे हैं इसको और यह हैं और यह हैं कॉर्टर बोल्ट को आप देख करके याद कर लेंगे टेलिग्राम पर पढ़ा रहें स्लाइट सब्सक्राइब और पढ़िए नई समय मैंतर पिक कमेंड करके बताएगा कि याद कर लें कि बहुत याद करेंगे तो भूलने चांसे रहता हैं कम से कम इतना तो याद कर लिए आज के पहलें की सब्सक्राइब तो आज सक्राइब आज से लग रहा है तो बताएए और अगर आप चाहते हैं कि याप्लाइड मैकेनिक्स का भी चप्टर में से लेकर कि मसीन तक है सब्सक्राइब कर दिया जाएं के पॉइंट आप यू से तो अब कमेंट करके जरूर से बताएं ओके नेक्स वीडियो में आप टेलिगराम को जरूर समयन कर लिए ताकि आपको सारे पीडियों मिल सकें ओके